देवास में मंगलवार को कलेक्टर कार्याले में जिला योजना समीती की बैठक का आयोजन किया गया इस बैठक के दोरान प्रभारी मंत्री जीतु पटवारी और देवास से भाजपा सांसद महिंद्र सोलंकी के बीद जम कर बहस हुई जहां जीतु पटवारी ने सांसत को बैठक से बाहर करने की धमकी दे दी जानकारी के अनुसार बैठक में जिले के प्रभारी मंत्री जीतु पटवारी कलेक्टर, S.P. जिलापंचायत, C.E.O. और प्रशासन के अन्य अधिकारियों के साथ ही देवास से भाजपा सांसत महिंद्र सिंग सोलंकी भी उपस्थित थे वहीं बैठक में किसी बात को लेकर पटवारी और सोलंकी के बीच बहस हो गई बहस के दौरान प्रभारी मंत्री ने सांसत को बैठक से बाहर करने की धमकी दे दी हाला कि अधिकारियों के समझायश के बाद दोनों शांत हुए और बैठक प्रारंब हुई बैठक समाप्त होने के बाद एक बार फिर दोनों में बहस हो गई बहस की जानकारी लगते ही कुछ कॉंग्रेसी कलेक्टर ने कार्याले पहुँचकर भाजपा और नरेंद्र मोदी के खिलाफ नारेबाजी की यह कहा कि विधायक जी जिस तरीके से तू तू धेरा तू करेगा बार बार इस तरीके से भाशा बोल रहे थे हाथ और उंगी दिखा रहे थे वीडियो में आपने क्या आगया होगा तो मैंने मैंने कहा कि यह किस पत की गरिमा होती है तो फिर उन्होंने जो वक्तव दिये उसको लेकर मैंने कहा कि यह यसी भाशा बोलना किसी पत के लिए नहीं होता है आप इसके अपने इच्छा आपसे नहीं थी आप जजब की भूमिकासे यह आए हैं पर मेरा मानना है कि यह जनता देख रही है और जनता हमारा सांसत केसा हो यह तो अहदिकार है जनता का हमारा सांसत केसा हो वो जनता ने देखा कि हमारा सांसा देशा हो तो मैं समझता हूँ हर जनता ने जिनने बोर दिया उनको भी दूख होगा ये पार्टियों का मामला नहीं ये पार्टी से उपर उठकर एक जन्पृतिनिदी के विववार का मामला और जन्पृतिनिदीों का एक परिवार होता इससे पहले भी जियोस की बैठक में जीतु पटवारी और महेंदर सिंग सोलंकी के बीच विवाद हो चुका है Bureau Report, JSR Times, Indore